एसी वाइंडिंग में अंतराल कारक किसके अनुपात में होता है दोस्तों? पोल अंतराल बटा में वाइंडिंग अंतराल के, या वाइंडिंग अंतराल माइनस पोल अंतराल के, या पश्च अंतराल बटा में पोल अंतराल, या वाइंडिंग अंतराल बटा में पोल अंतराल। बताइए इसका आंसर क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एसी वाइंडिंग में अंतराल कारक किसके अनुपात में होता है? In AC winding the lag factor is in the ratio of, तो बताइए जिसको जैसा भी आता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी वाइंडिंग अंतराल बटा में हो जाएगा पोल का अंतराल कितना है वो इसके अंदर रखना पड़ता है हमेशा। जैसे मान लो हमें अंतराल कारक निकालना है, अंतराल कारक, तो इसके बराबर में हो जाएगा वाइंडिंग का अंतराल बटा में जो पोल्स का अंतराल है वो, यानी इंटरवल, तो वो यहाँ पे हो जाएगा। इसका मतलब हम इसका अंतराल निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दो नंबर, इसका आंसर बताइए क्या होगा। अब बात आती है दोस्तों, जब मोटर गति स्थिर है तो स्लिप क्या होगी? मोटर की गति अगर स्थिर है तो स्लिप क्या हो सकती है? शून्य हो सकती है, या पचास, या सौ परसेंट, या एक परसेंट। बताइए इसका आंसर क्या होगा। टाइप कर दीजिए जिसको भी आंसर पता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी सौ परसेंट होगी। तो इसका मतलब जब मोटर की गति है वो स्थिर होगी तो स्लिप का मान सौ परसेंट होगा। क्यों होगा? यानी स्लिप, स्लिप को परसेंट में निकाला जाता है, ये भी नोट कर देना सबसे पहले, क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज दे रखा है और स्लिप को एस से प्रदर्शित किया जाता है, ये भी नोट कर लेना। इसका मतलब N S minus N, synchronous speed में से स्पीड उसकी कितनी है वो बटा में फिर सिंक्रोनस स्पीड रखी जाती है और इसको मल्टीपल किया जाता है सौ से। तो इसका मतलब इसको हम सॉल्व करते हैं तो इसका मतलब यहाँ पे देखिए जीरो है, मोटर की गति स्थिर है तो स्लिप जीरो होगी, स्लिप जीरो होगी, तो इसका मतलब यहाँ पे इसको एन एस माइनस में से एन किया, एन का मान जीरो है, एन एस बटा में हो जाएगा, तो इसका मतलब इसका जो आंसर आएगा वो आएगा सौ percent, same to same. Next हमारा क्वेश्चन है दोस्तों तीन नंबर, इसका आंसर बताइए क्या होगा। अब बात आती है कोरक स्क्रू नियम किसको इंगित करता है? चुंबकीय अभिवाह घनत्व को, चुंबकीय क्षेत्र को, चुंबकीय अभिवाह को, या चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को। बताइए इसका आंसर क्या होगा। कोरक स्क्रू नियम किसको इंगित करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को इंगित करता है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कोरक स्क्रू नियम को मैक्सवेल के नाम से भी जाना जाता है, ये भी नोट कर लेना। और विद्युत धारा तथा चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे से संबंधित होते हैं और पेच के आगे बढ़ने की दिशा धारा की दिशा को प्रकट करती है तथा पेच की घूमने की जो दिशा होती है वो चुंबकीय क्षेत्र या बल रेखाओं की दिशा को इंगित करती है, ये भी नोट कर लेना साथ में। कोरक स्क्रू का मतलब यही है, यानी पेच जानते होंगे।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों चार नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। अब बात आती है चीनी मिट्टी एक खाली स्थान है, सुपर कंडक्टर है, सेमी कंडक्टर है, विसंवाहक है या कंडक्टर है। इसका आंसर बता दीजिए क्या होगा। चीनी मिट्टी क्या है, जल्दी से टाइप कीजिए कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी विसंवाहक होता है, यानी इंसुलेटर होता है। C is right answer this question, यानी विद्युत रोधी से धारा का प्रवाह नहीं होता है और विद्युत रोधन का जो प्रयोग है वो विद्युत सुरक्षा उपकरण के लिए किया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पाँच नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। जिसको भी जैसा भी आता है टाइप कर दीजिए। यदि रंगों का अनुक्रम लाल, पीला, भूरा और सुनहरा के क्रम में है तो जो रंग का कोडित कार्बन प्रतिरोधक का मान क्या होगा? चौहत्तर सौ पचास प्लस माइनस पाँच परसेंट ओम होगा या चौबीस सौ दस प्लस माइनस पाँच परसेंट ओम होगा या चौदह सौ बीस प्लस माइनस दस परसेंट ओम होगा या चौंतीस सौ दस प्लस माइनस बीस परसेंट ओम होगा। तो जिसको भी निकालना आता है बता दीजिए, जैसा भी टाइप कर दीजिए यहाँ पे। तो दोस्तों इसको किस प्रकार से सोल्व किया जाता है तो आप सभी को पता होगा प्रतिरोधक का जो कलर कोड होता है वो इस प्रकार से होता है, B B R O Y G B V G W G S, यानी हम इसका सूत्र बनाते हैं B B Roy Great Britain very good white और फिर हो गया गोल्ड और सिल्वर, यानी गोल्ड और सिल्वर। सिल्वर को किससे, एस से प्रदर्शित करते हैं, यानी ये सोना सुनहरा और ये सिल्वर कलर हो गया। तो ब्लैक से शुरुआत करते हैं तो कलर कोड हो गया जीरो एक दो तीन चार पाँच, इस प्रकार से शुरुआत होती है इसकी और नौ तक जाती है वाइट, यानी नौ तक आ गया। फिर जो गोल्ड बच गया और सिल्वर हो गया, जो गोल्ड है उसको प्लस माइनस पाँच परसेंट से प्रदर्शित किया जाता है, सिल्वर है उसको प्लस माइनस दस परसेंट से प्रदर्शित किया जाता है। ये भी नोट कर लेना साथ में। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया, यदि रंगों का अनुक्रम, यदि रंगों का अनुक्रम लाल, पीला, भूरा और सुनहरा के क्रम में है तो रंग कोडित क्या होगा। तो लाल भी है, पीला भी है, भूरा भी है और सुनहरा भी है। तो लाल, पीला, भूरा का अगर हम कोड निकालते हैं तो वो आ जाता है उनका चौबीस टोटल योग इन सभी का, और गुणा में हो जाएगा दस की घात एक, दस की घात एक यानी सी, यानी ये इसका सूत्र होता है दस की घात एक प्लस माइनस पाँच परसेंट। प्लस माइनस पाँच परसेंट कैसे आया, क्योंकि यहाँ पे सुनहरा के बारे में पूछा गया तो सुनहरा का यहाँ पे कोड कितना है, प्लस माइनस पाँच परसेंट। तो इस प्रकार से अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है दो सौ, सॉरी हाँ दो सौ चालीस प्लस माइनस पाँच परसेंट ओम। तो इसका मतलब यहाँ पे ये जीरो नहीं होगा, सॉरी माफ़ी चाहूँगा आप सभी से। तो दोस्तों यहाँ पे ये होगा 240, 240 प्लस माइनस पाँच परसेंट ओम, ये इसका राइट आंसर होगा। तो गलती हो गई क्योंकि टाइपिंग के समय थोड़ा ध्यान से चेक नहीं किया था। तो कोई बात नहीं दोस्तों, समझे आगे होगा आपसे को, यानी इस प्रकार से इनको सोल्व किया जाता है। आपको ये अलग सी वीडियो बना के बता दूंगा कोड वाला, यानी प्रतिरोधकों का कलर कोड किस प्रकार से व्यक्त किया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा 240 प्लस माइनस पाँच परसेंट ओम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों छः नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। टाइप कर दीजिए जिसको जैसा भी आता है। फ्यूज तार में खालिस्तान प्रतिरोधकता और खालिस्तान गलनांक होना चाहिए। मध्यम और उच्च, उच्च और मध्यम, मध्यम मध्यम या निम्न निम्न। बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी निम्न निम्न होना चाहिए। फ्यूज तार में निम्न प्रतिरोधकता होनी चाहिए और निम्न गलनांक होना चाहिए। समझे आगे होगा आपसे को, यानी फ्यूज तार की जो रेटिंग होती है वो सामान्यतः एम्पियर में ज्ञात की जाती है, ये तो सभी को पता होगा। और दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है, फ्यूज तार को संजीव या कला तार यानी फेज तार में के सीरीज में जोड़ा जाता है हमेशा। और फ्यूज एक सुरक्षा उपकरण अवयव होता है। और फ्यूज तार में क्या होता है, जो लेड होता है वो सैंतीस परसेंट लगभग माना जाता है और टीन का उपयोग किया जाता है, यानी मिश्र धातु होती है लेड और टीन की। जो टीन होता है वो तिरसठ परसेंट होता है हमेशा, ये भी नोट कर लेना साथ में। और फ्यूज के लिए सिल्वर, एल्यूमिनियम, कॉपर की भी तार उपयोग में ली जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों सात नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। गीजर का थर्मोस्टेट परिसर क्या है? 20 डिग्री सेल्सियस से 80 डिग्री सेल्सियस, 32 से 88 डिग्री सेल्सियस, 0 से 80 डिग्री सेल्सियस, 32 से 100 डिग्री सेल्सियस। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जल्दी से टाइप कर दीजिए जिसको भी जैसा भी पता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी 32 डिग्री सेल्सियस से 88 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है, यानी थर्मोस्टेट तापमान के अनुसार ही प्रचालित होता है हमेशा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आठ नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम से पूछा गया ये। निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेशन प्रतिरोधक परीक्षक है? मेगर मीटर के द्वारा प्रतिरोध, जो इंसुलेशन का प्रतिरोध मापा जाता है, या मल्टीमीटर या वाट मीटर या टेकोमीटर के द्वारा? तो दोस्तों टेकोमीटर होता है, उसे मोटर की स्पीड को मापा जाता है, जिसको सॉफ्ट के पास स्थापित किया जाता है। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी मेगर मीटर के द्वारा। ये तो सभी को पता होगा, यानी इंसुलेशन प्रतिरोध परीक्षक के रूप में मेगर का उपयोग किया जाता है। और मेगर मीटर में प्रतिरोध का मान हमेशा मेगा ओम में प्राप्त होता है। और मेगर में एक हस्तचलित डीसी जनरेटर होता है, यानी हैंडल हाथ से घुमाया जाता है उसको हमेशा प्रतिरोध मापने के लिए। और मेगर की जो स्पीड होती है वो लगभग कितनी होती है, 160 आरपीएम।
आर पी एम राउंड प्रति मिनट, यानी ये इसकी स्पीड होती है घूमने की। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों नौ नंबर, इसके आंसर तो ये क्या होगा। अब बात आती है एक स्टेपर मोटर के प्रति घूर्णन में कितने छोटे स्टेप्स होते हैं, 400 या 200 या 300 या 500। बताइए इसका आंसर क्या होगा। एक स्टेपर मोटर के प्रति घूर्णन में कितने छोटे स्टेप्स होते हैं, टाइप कर दीजिए जिसको भी पता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी 200 स्टेप्स होते हैं। तो स्टेप्स किस प्रकार से होते हैं, चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों जो स्टेपर मोटर का, यानी इसको तीन प्रकार से प्रचालित किया जाता है। एक होती है वेरिएबल रिएक्टेंस टाइप, यानी we are type से, वेरिएबल रिएक्टेंस टाइप से। एक होता है पीएम यानी परमानेंट मैग्नेट टाइप। एक होता है इसका हाइब्रिड टाइप संयुक्त संयोजन, जिसको we are and PM बोलते हैं। समझिए आगे होगा आप सी को, यानी इसका एक सूत्र होता है बराबर में एन एस, सिंक्रोन स्पीड कितनी है माइनस में एन आर कितनी है, और बटा में एन एस गुणा में एन आर हो जाएगा। तो एन आर का यहाँ पे होता है यानी नंबर ऑफ रोटर टीथ, यानी उस रोटर के ऊपर दांते कितने हैं वो यहाँ पे लिखे जाते हैं, और यहाँ पे स्टेटर के जो टीथ है वो कितने हैं वो यहाँ पे एन लिखा जाता है। समझे आगे होगा आप सी को, और इसको गुणा कर दिया जाता है 360 डिग्री से। तो इस प्रकार से यहाँ पे एक स्टेपर मोटर की बात करते हैं तो प्रति घूर्णन में कितने छोटे स्टेप्स होते हैं वो 200 होते हैं। तो सूत्र को थोड़ा ध्यान से देख लेना, कोई बात नहीं दोबारा बता देता हूँ। Alpha N S minus N R बटा में एन एस को एन आर से गुणा किया और गुणा कर दिया इस सभी को 360 डिग्री से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों 10 नंबर, इसका आंसर बताइए क्या होगा। अब बात आती है एक ब्रिटिश अश्व शक्ति यानी हॉर्स पावर किसके बराबर होता है, 500 वाट के या 1000 वाट के या 735.5 वाट के या 746 वाट के, बताइए। ब्रिटिश हॉर्स पावर किसके बराबर होता है, एक मीट्रिक प्रणाली में होता है और एक ब्रिटिश प्रणाली होती है, तो इन दोनों में एक हॉर्स पावर का मान यानी एक एचपी का मान अलग-अलग होता है। तो भारत के अंदर हमेशा मीट्रिक प्रणाली लागू होती है। तो यहाँ पे पूछा क्या गया इस क्वेश्चन में, ब्रिटिश प्रणाली के बारे में पूछा गया, तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, टाइप कर दीजिए जिसको भी आंसर पता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 746 वाट। और जो मीट्रिक प्रणाली होती है उसमें हमेशा 735.5 वाट इसका मान होता है। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी।
समझे आगे होगा आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों ग्यारह नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। अब बात आती है यदि 1.5 वाट के छह सेल श्रृंखला में जुड़े हुए हैं लेकिन एक सेल विपरीत दिशा में जुड़ा हुआ है तो फिर कुल वोल्टेज का मान क्या होगा। यानी छह सेल है श्रृंखला में जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पे पूछा गया है अगर एक सेल उल्टी दिशा में जुड़ गया है यानी प्लस माइनस का जो टर्मिनल है वो उल्टा हो गया है तो अब टोटल वोल्टेज क्या होगी इस सर्किट की, ये पूछा गया। जल्दी से बता दीजिए जिसको भी पता है। तो दोस्तों हमेशा एक सेल अगर उल्टा हो जाता है तो इसका मतलब वो दूसरे पास वाले सेल को भी उल्टा कर देता है, तो इसका मतलब दो सेल कम हो गए तो चार सेल बच गए पीछे, चार सेल को एक पॉइंट पाँच से गुना कर दीजिए तो इसका मतलब चार एकम चार और दो छः वोल्टेज इसका टोटल मान हो जाएगा। इसका मतलब C is right answer this question. समझ में आ गया होगा आप सभी को, यानी इस प्रकार से हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बारह नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। पीवीसी कंडक्ट नली वायरिंग के मामले में पीवीसी कंडक्ट नली की न्यूनतम मोटाई क्या होनी चाहिए? तीन पॉइंट जीरो एम एम, एक पॉइंट पाँच एम एम, दो पॉइंट जीरो एम एम या दो पॉइंट पाँच एम एम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी दो पॉइंट पाँच एम एम होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों तेरह नंबर, इसका आंसर तो ये क्या होगा। फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या दर्शाता है? कंडक्टर की गति, प्रेरित ईएमएफ की दिशा, चुंबकीय प्रवाह की दिशा, जनरेटर की गति। क्या दर्शाता है फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी प्रेरित ईएमएफ की दिशा को दर्शाता है। यानी फ्लेमिंग के नियम के अनुसार यदि दाएं हाथ की हथेली की जो तीन अंगुली, अंगूठा और मध्यमा तर्जनी होती है, यानी फोर फिंगर बोलते हैं जिसको, वो क्रमशः आपस में समकोण पर रखा जाए तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दर्शाती है और अंगूठा होता है वो लगने वाले बल की दिशा को, और जो मध्यमा उंगली होती है वो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा को यानी ईएमएफ की दिशा को इंगित करता है। समझिए आगे होगा आप सभी को। और फ्लेमिंग के दाएं हाथ का जो नियम है वो जनरेटर में तथा फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम हमेशा मोटर के अंदर काम में लिया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चौदह नंबर, इसके आंसर बताइए क्या होगा। ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के लिए आमतौर पर किस प्रकार के रिले का प्रयोग किया जाता है? Three phase relay, Buchholz relay, no volt relay या अंडरलोड रिले। बताइए इसका आंसर क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बुकोल्ज रिले का उपयोग किया जाता है। तो बुकोल्ज रिले का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि बुकोल्ज रिले का प्रयोग तेल टैंक के साथ ट्रांसफार्मर में प्रयोग में लिया जाता है और बुकोल्ज रिले गैस दाब से प्रचालित होती है, यानी इसको गैस दाब रिले भी बोला जाता है। ये इसका दूसरा नाम होता है दोस्तों, गैस दाब रिले। और इस रिले का प्रयोग ट्रांसफार्मर के आंतरिक जो दोष होते हैं उनकी स्थिति के लिए काम में लिया जाता है। समझिए आगे होगा आप को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, इसके आंसर होता है क्या होगा।
अब बात आती है डीसी मोटर स्टार्टर का प्रयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है, फील्ड के वाइंडिंग प्रतिरोध के वृद्धि करने में, या प्रारंभिक करंट को नियंत्रित करने के लिए, या पश्च ईएमएफ को कम करने के लिए, या आर्मेचर वाइंडिंग प्रतिरोध को कम करने के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डीसी मोटर स्टार्टर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन है, यानी प्रारंभिक करंट को कंट्रोल करने के लिए हमेशा इसका उपयोग किया जाता है। तो कौन कौन से स्टार्टर होते हैं? टू पॉइंट, थ्री पॉइंट और फोर पॉइंट। तो मैंने आपको पिछले टेस्ट में बताया भी था, उसमें स्टड्स लगे होते हैं, इस प्रकार से एक हैंडल के द्वारा घुमाया जाता है। जो two point, three point starter होता है या फोर पॉइंट, इनको चलाने की विधि एक ही होती है। सभी के अंदर स्प्रिंग्स लगा होता है, हैंडल लगा होता है, और इस प्रकार से हम घुमाते जाते हैं, वैसे वैसे रेजिस्टेंस का मान कम होता जाएगा और आर्मेचर को पूरा करंट मिलता जाएगा, यानी उसका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा शुरुआती। तो इस प्रकार से यहाँ पे एक एनवीसी लगी होती है जो कि हैंडल को चिपका के रखती है जब मोटर पूरी तरह से गति प्राप्त कर लेती है। ओएलआर वगैरह भी लगी होती है इसके अंदर।